इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर और आपको कोई साइड एफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. F-statin B-stabulate statin नामक दवाओं के समूह से संबंधित है. इसका इस्तेमाल कॉलेस्ट्रॉल को घटाने और हिरदे रोग के जोखिम को कम करने के लिए किया जाता है. कॉलेस्ट्रॉल एक वसा पदार्थ है जो आपकी रक्त वहीकाओं में बनता है और इससे संकुचन होता है, जिससे हौट अटैक या स्ट्रोक हो सकता है. एफस्टाटिन बीस टैबलेट काफी प्रचलित दवा है और डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेने पर इसे लंबे समय तक उपयोग के लिए सुरक्षित माना जाता है. इसे भुजन के साथ या खाली पेट लिया जा सकता है. आप इसे दिन में किसी भी समय ले सकते हैं. लेक के कॉलेस्टरॉल के स्तर की नियमित रूप से जांच होना आवश्यक है. यह दवा इलाज का केवल एक हिस्सा है जिसमें स्वस्थाहार, नियमित व्यायाम, धूम्रपान की समापती, शराब का सेवन और वजन कम करना भी शामिल होना चाहिए. इस दवा को लेते समय आप सा मान्य तरीके से खाना खा सकते हैं, लेकिन अधिक वसा वाला खाना खाने से बचें. Common side effects of this medicine include constipation, flatulence, dyspepsia and abdominal pain. यह आम तोर पर हलके होते हैं और थोड़े समय के बाद गायब हो जाते हैं. अगर वे बने रहते हैं, यह आपको अपनी आँखों में पीलापन दिखाई देत इसके अलावा, गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं को यह दवा नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि यह विकास शील शिशु को नुकसान पहुंचा सकती है. डाइबिटीज के मरीजों को इस दवा को लेते समय अपने blood sugar level पर नज़र रखनी चाहिए, क्योंक को विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें, और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें, धन्यवाद.